Hey guys, welcome back to the channel Study Portal. Study portal पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UPSC PRINCIPAL की OFFICIAL जैसी ही टाइप ANSWER KEY, जो भी क्वेश्चंस हैं उनके क्या-क्या आंसर होने चाहिए, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। हालांकि इस वीडियो को हम डिटेल में कल डिस्कशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, लेकिन काफ़ी लोगों का कहना था कि अभी तक हम मैच नहीं कर पाए हैं। अगर फटाफट से आंसर पता चल जाए किस क्वेश्चन का क्या आंसर है तो वो जल्दी से जज कर पाएंगे कि कितना परफॉर्मेंस रही है और क्या कुछ मार्क्स आने की उम्मीद है। तो वही मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताने वाली हूँ। तो गुड इवनिंग दिनेश। तो इससे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इस तरीके की और भी जो सेशंस आएंगे उसकी अपडेट आप लोग को मिलती रहेगी। और Study Portal इंडियाज का नंबर वन टीचिंग इंस्टीट्यूट है। हम सभी टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं, चाहे आपका टैट लेवल हो, C TET, H TET, M P TET, REET या किसी भी स्टेट का टैट हो, या इसके अलावा आपके टीचिंग क्वालिफिकेशन एग्जाम जैसे कि D triple S B, K V S, N V S, U G C NET, E M R S, सभी टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी Study Portal आपको करवाता है। और साथ ही सभी लेवल्स के लिए, चाहे P R T, T G T, P G T, vice principal या प्रिंसिपल, सभी लेवल्स के एग्जाम की तैयारी हम आपको करवाते हैं। तो यूट्यूब पे आप हमें फाइंड कर सकते हैं Study Portal, और आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं Study Portal ACADEMY के नाम से, जो कि गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और साथ ही ऐप स्टोर पर भी अवेलेबल है। और आप लोगों को हर एक अपडेट आपको व्हाट्सएप के थ्रू मिलते रहे, इसके लिए आप हमें हमारे हेल्पलाइन नंबर eight double four seven four one zero one zero eight इस नंबर पर आप हमें अपना नाम, अपने शहर का नाम और अपने एग्जाम का नाम लिख के हमें सेंड कर सकते हैं, ताकि जैसे भी जो भी अपडेट्स रहती हैं वो आपको मिल सके। तो जैसे कि इसकी ANSWER KEY आएगी, उसके बाद कोई अपडेट, ठीक है, कट ऑफ कितना रहेगा वो हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपके जब भी रिजल्ट आएगा या इसी तरीके की और भी जो टीचिंग वैकेंसी आती है प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल लेवल की, के वी एस, एन वी एस, इन सभी के लिए, और जब भी हम प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कस करेंगे वो सारी अपडेट्स भी आपको व्हाट्सएप के थ्रू मिलती रहेगी। तो जब भी आप शेयर करेंगे पहले आप इस नंबर को सेव कर लेंगे Study Portal या फिर डॉक्टर विजय के नाम से, देन आप सेंड करें ताकि आपको ब्रॉडकास्ट के माध्यम से जो मैसेज आते हैं वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएं। तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, हम P R T, T G T, प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल सभी एग्जाम्स को फोकस करते हैं। तो हम आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन बैच प्रोवाइड करते हैं। साथ ही रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल है, रिकॉर्डेड क्लासेस का बैच आप ले सकते हैं, जो कि जितने भी लाइव क्लासेस होती हैं वही आपको रिकॉर्डेड क्लास में दी जाती हैं, रिकॉर्डेड बैच में, ताकि आपका सिलेबस भी अप टू डेट रहे। कोई प्री रिकॉर्डेड वीडियो शेयर नहीं की जाती है, जो लाइव क्लास में है वही आपके साथ शेयर की जाती है। नोट्स आपको बाय कोरियर के माध्यम से मिलते हैं। इंटरव्यू बैच और मॉक टेस्ट सीरीज में हम जो है Study Portal सभी चीज़ें आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा वाई Study Portal तो हाईएस्ट नंबर ऑफ सिलेक्शन है, हम प्रिंसिपल की बात करें या टी या फिर हम सी टेट या टेट लेवल की बात करें। Focus on subject specific part पर हम यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं और साथ ही आपका जनरल स्पेसिफिक पार्ट भी कंप्लीट सिलेबस हम कवर करते हैं। Study Portal पिछले 12 साल से जो है टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी करवाता है, तो आपको अपने एक्सपीरियंस अकॉर्डिंग जो पिछले साल के पैटर्न्स और अपने एक्सपीरियंस अकॉर्डिंग हम आपके साथ जानकारी साझा करते हैं। Complete solution at one place आपको मिलता है, यानी कि लाइव बैच हो, रिकॉर्डेड बैच हो या फिर टेस्ट सीरीज अपडेट सारी हम आपको प्रोवाइड करते हैं और डेडिकेशन और पैशनेट टीम आपको यहाँ पर मिलता है। ये कुछ फीचर्स हैं जो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ आपको आपके ऐप पर मिल गई होगी, तो अगर आप ये पीडीएफ देखना चाहते हैं तो Study Portal ACADEMY के ऐप पर जाएंगे, वहाँ फ्री मटेरियल में भी आपको मिल जाएगा और प्रिंसिपल के बैचेस में भी आपको वहाँ पर ये मिल जाएगी सारी की सारी चीज़ें। तो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर सारी की सारी इन्फॉर्मेशन गई है। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। इस पीडीएफ में हमने दोनों ही पेपर के सॉल्यूशन जो कि हमने 2022 का डिटेल में डिस्कशन किया था वो भी डाला है, और साथ ही 2012 का पेपर भी लाइव का सॉल्यूशन भी मैंने आपको एक साथ ही यहाँ पर लिंक दिए हैं, ताकि अगर आप यूपीएससी वाइस प्रिंसिपल या फिर केवीएस एनवीएस प्रिंसिपल की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप UPSC PRINCIPAL का भी पैटर्न देख सकते हैं। इससे भी आपको आइडिया लग जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि सिलेबस जो है वो ऑलमोस्ट प्रिंसिपल का सेम होता है, 80% तक सब में ही लगभग सेम होता है, 80 टू 85। एनवीएस और केवीएस में अपने खुद के रूल्स, खुद की पॉलिसीज आ जाती हैं। इसी तरीके से यूपीएससी में कुछ अपनी पॉलिसीज और ऑफिस प्रोसेस आ जाता है। दैट्स इट. जहां पर हम एग्जाम स्पेसिफिक की बात करते हैं, ठीक है। तो आप पीडीएफ के लिए आप ऐप डाउनलोड करें, वहां पे आपको रेलिवेंट जो है उसमें आपको मिल जाएगी। तो फीडबैक्स आप देख सकते हैं हमारे स्टूडेंट्स के। हमने एक वीक तक अपने इसी यूट्यूब चैनल पर एक क्विक रिविजन थी, तो उसके भी कुछ फीडबैक्स हैं, प्लस जो भी जिन्होंने भी लाइव बैचेस में हमारे पास ज्वाइन थे वो फीडबैक्स आप देख सकते हैं। पेपर इजी फील हुआ, काफ़ी कुछ आपका पढ़ाया हुआ था, एग्जाम देखकर अच्छा लगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं, अमेजिंग गुड एक्सप्लेनेशन, ये सारी चीज़ें। साथ ही हमें व्हाट्सएप के माध्यम से भी काफ़ी सारे फीडबैक्स प्राप्त हुए, तो मैंने इसमें से कुछ यहाँ पर ऐड किए हैं। तो thank you so much your feedbacks, it means a lot for us. ठीक है, तो यहाँ पे हमने सारे फीडबैक ऐड करने की कोशिश की है, कुछ में से कुछ। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन पेपर की। तो ये जो हम पेपर डिस्कस कर रहे हैं ये आप सभी को पता है यूपीएससी का 2022 का ये पेपर है, और ये जो हम सेट डिस्कस कर रहे हैं दैट इज सेट डी है हमारे पास। तो सबसे पहला क्वेश्चन था आपका यहाँ पर, वो हम सीधा इंग्लिश मीडियम पे चलते हैं।
अकॉर्डिंग आप आराम से कर पाएंगे। तो first question is consider the following statement. यहाँ पर था कि हर एक एक्स वाई है but every X is not Z. Which one of the following is true with respect of the above statement? तो इसमें जो आपका राइट ऑप्शन था that was option B. Option B इसके लिए आपका राइट था फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो टू आइडेंटिकल सर्कल्स हैं यहाँ पर C one C two with centres O one and O two respectively intersect such that C1 passes through the O2 and C2 passes through O1. So if the points of intersection of C1 and C2 are P and Q, what is the measure of the angle? ये आपको बताना था और इसका भी आपका जो क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी 120 डिग्री। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, अगर आप जानना चाहते हैं विद सॉल्यूशंस तो ये हम पेपर ऑलरेडी कल डिस्कस कर चुके हैं, वो वीडियो आप वहां पर देख सकते हैं, आप डिटेल सॉल्यूशन देख सकते हैं। ये वीडियो है स्पेसिफिक उन लोगों के लिए जो फटाफट से अपना आंसर की चेक करना चाहते हैं क्विकली वे। All the students of a class are standing in a row, each one of the facing the north. The position of the tallest student is 47 from the left and 14 from the right. How many students are there in the class? इसका भी आपका जो right option था that was option was the right answer. Question number 4, there are four boys A, B, C, D and the boy A is taller than B but shorter than C. The boy D is not tallest one whereas B is not the shortest. Then which of the following statement is or are true? यहाँ पर है P जो statement है वो कहती है कि D is the shortest one और C is the tallest one, ये Q statement कहती है। यहाँ पर हमारी दोनों की दोनों ही ठीक है, तो ये जो हमारा ऑप्शन राइट था that was option C, both P and Q. Next question है question number 5, pump P1 can empty out a swimming pool in 1 hour. Pump P2 can do the job in 1 hour 30 minutes, where pump P3 can do the same job in 2 hours. If all the three pumps are used simultaneously, how much time will they take to empty the pool? तो इसके बारे में क्वेश्चन था आपका यहाँ पर, यह जो ऑप्शन है ये that is less than 30 वाला ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है, लेस देन 30 मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो question 6, which one of the following parts of the sentence Mister Chandran has been selected as one of the member of the committee has an error. Mister Chandran has selected as one of the member, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी यहाँ पर mistake, it will be member. Next question है question number 7, which one of the following parts of the sentence children are unable to learn optimally when they were under undernourished, तो हैज एन एरर, तो यहाँ पर प्रेजेंट बात की गई, पास्ट है, तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन था that is when they were, क्योंकि यहाँ पे आ रहेगा। Next question, question number 8, which one of the following parts of the sentence the importance, relevant and beauty of the classical language of India can not be overlooked has an error. इसकी जो एरर थी वो आपके ऑप्शन ए में एरर थी, यहाँ पर इंपॉर्टेंस, रेलिवेंट एंड वाले पार्ट में। Next question, question number 9, question number 9 हमारा है which one of the following is most appropriate meaning of India idiom call it a day. तो कॉल इट अ डे का जो हमारा मीनिंग था, राइट ऑप्शन ए है at the end of the day particularly in evening, B calling a day as fruitful, C leaving the work place. इसका राइट ऑप्शन था आपका D to stop doing something particularly same work. Next question, question number 10 के ओर हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 10 है which one of the following is the most appropriate meaning of the idiom paper tiger. तो पेपर टाइगर का मतलब होता है कोई ऐसा इंसान जो देखने में तो लगे हाँ बहुत ही डरावना लेकिन है कुछ नहीं। तो a person और an organisation that seem powerful but it is not, that is the right answer आपका टेंथ का ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 क्या कहता है? Which one of the following is the most appropriate meaning of the idiom smell a rat. तो यहाँ पे कौन सी ईडियम है? स्मेल अ रेट, रेट। तो to start thinking about the smell of a rat ये नहीं है। यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है आपका that is B, to start believing that something is wrong about a situation. 11th का हमारा ऑप्शन बी करेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पैराग्राफ के बेसिस पर था, hornbills were among many wild life species. इसके बेसिस पर यहाँ पर हमारा जो 12 क्वेश्चन है, why are the hornbills vulnerable during the breeding season. तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है दैट इज ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर करेक्ट है ट्वेल्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 13, which one of the following words is similar in the meaning to the word taboo in the passage. तो टैबू होता है कुछ इलीगल एक्टिविटी जो मना की गई हो। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर था 13 का that is are option B, forbidden, यानी कि मना करना किसी चीज को। तो बी ऑप्शन आपका यह हमारे यहाँ पर करेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हिंदी का पैराग्राफ के बेसिस पर था, तीन क्वेश्चन थे इसके बेस पर। तो सबसे फर्स्ट था प्रतापी नंद वंश के साथ ही उस समय के अन्य शक्तिशाली राजाओं को केवल बुद्धि बल से समाप्त करने वाला यह महान राजनीतिज्ञ आधुनिक साहित्य में भी अपनी गरिमा के साथ प्रेरक व्यक्तित्व के रूप में काम करता रहा है। कथन में बुद्धि बल का आपको जो है वो अर्थ यहाँ पर बताना था कि बुद्धि बल का क्या है, बुद्धि बल का यहाँ पर अर्थ क्या है कि सस-, यो विद्या रूपी ज्ञान और मेधा का बल, भौतिक बल, नैतिक बल और शास्त्र और शास्त्रार्थ का बल। तो यहाँ पर है कि प्रतापी नंद वंश के साथ ही उस समय के अन्य शक्तिशाली राजाओं को केवल बुद्धि बल से समाप्त करने वाला यह है। तो विद्या रूपी ज्ञान और मेधा का बल। चाणक्य अपने बुद्धि बल से शत्रुओं को नष्ट करके चंद्रगुप्त को सिंहासनाधीन बनाकर स्वयं अंत तक अकिंचन बने रहे, यानी कि धन वैभव के बिना। Option B is correct here. Next है स्कंद पुराण में इन्हें नंद वंश का उच्छेदकर्ता कहा गया, या उच्छेदकर्ता का मतलब क्या होता है, यानी कि सब कुछ नाश कर देने वाला। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट था। क्वेश्चन नंबर 17 है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सदस्य शब्द का संधि विच्छेद है? तो सदस्य का जो संधि विच्छेद है यहाँ पे correct option is option D सत्य जमा आशय।
18 की अगर हम बात करें निम्न में से कौन सा उद्घाटन शब्द का संधि विच्छेद है, तो संधि विच्छेद जो उद्घाटन का है वो क्या है हमारा उत जमा घाटन, ऑप्शन बी। 19 निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित युग्म नहीं है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन आपका होगा वो बी यहाँ पर सही नहीं है, नाक भौं सिकोड़ना और तंग करना। क्वेश्चन नंबर 20 निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही युग्मित सुमेलित युग्म नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है पूछा गया है। और यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है that is फूलाना समाना। फूलाना समाना का मतलब होता है बहुत ज्यादा खुश होना और यहाँ पर है उत्साहीन होना, ये आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 भी मुहावरे लोकोक्ति से था, इसमें भी आपको सही सुमेलित युग्म जो नहीं है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे बाछे खिलना बहुत सुंदर होना, ये आपका जो है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 पे अगर हम चले तो which one of the following is a parametric test, इसमें से आपको बताना था कौन सा पैरामीट्रिक टेस्ट है। तो आपका जो टी टेस्ट है that is a parametric test, तो ऑप्शन 22 का बी ऑप्शन राइट है। Next question, which one of the following is not an assumption of a parametric test, कौन सा अजम्पशन नहीं है, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी है, रैंडमाइजेशन भी है और होमोजेनिटी भी है, डिसकंटिन्यूटी नहीं। तो ट्वेंटी थर्ड का जो आपका राइट ऑप्शन है that is option D. Next question 24, which one of the following test should be conducted by a teacher in order to identify the strength and weakness of the students in a area of study? तो अगर किसी स्टूडेंट की स्ट्रेंथ और हमें वीकनेस पता करनी है तो उसके लिए हम डायग्नोस्टिक टेस्ट करते हैं, तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर करेक्ट है। Next question 25, which one of the following does not belong to the category of probability sample? Probability sample का कौन सा एग्जाम्पल नहीं है, तो पर्पजिव ये सैंपल ये नहीं है, रैंडम भी होता है, स्ट्रेटिफाइड भी होता है और सिस्टमेटिक भी होता है। Next question, question number 26, which one of the following is included within the range of m plus minus 1 mu in a normal distribution? तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है that is है आपका 68.26, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। Next question, which one of the following test is used for personality diagnostic? Personality diagnostic के लिए हम कौन सा टेस्ट यूज करते हैं? Option A aptitude test, B projective test, C intelligence test और डी अचीवमेंट टेस्ट। तो हम प्रोजेक्टिव टेस्ट यूज करते हैं। ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर 28, uh, आपका है Thurstone equal appearing interval scale is use for measuring the, तो हम इसको यूज करते हैं for measuring the attitude, option B यहाँ पर आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 29 पर चलते हैं, तो which one of the following variable does not fall into continuous age, तो इसमें एज, टाइम, वेट ये कंटिन्यूअस एज में है, but class size option C आपका जो है वो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। Next question, which one of the following are standard score? Standard score कौन कौन से हैं? तो आपका T score, Z score and stanine score, ये आपके स्टैंडर्ड स्कोर हैं, ठीक है। मीन जो स्कोर है वो नहीं है, तो इसलिए आपका ऑप्शन डी 1 2 3 वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। Next question 31, which one of the following is used to determine the test performance in terms of certain psychological traits? तो content validity, construct validity, criterion validity, ये ऑप्शन नहीं है, ये, ये आपका जो प्रेडिक्टिव वैलिडिटी है ये वाला ऑप्शन, ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है match list one with the list two. आपको मैच करनी है लिस्ट वन टू के साथ करनी है, ठीक है। रीडिंग यहाँ पर है reading language mathematics study skills, और यहाँ पर है रीडिंग मैप्स कंप्यूटेशन एक्सप्रेशन और कॉम्प्रिहेंशन। तो आपका रीडिंग है, यहाँ पर कॉम्प्रिहेंशन आएगा, लैंग्वेज में आपका एक्सप्रेशन आएगा, मैथमेटिक्स में आपका आएगा कंप्यूटेशन और study skills is reading map. तो आपका ऑप्शन ए जो यहाँ पर है वो करेक्ट है अगर आप इसका सही मिलान करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी थ्री। थर्टी थ्री हमारा क्वेश्चन क्या कहता है, match list one with the list two. यहाँ पर भी आपको मैच लिस्ट करनी है। तो यहाँ पर है content oriented achievement list test, school oriented aptitude test, culture oriented verbal aptitude test और culture oriented non verbal aptitude test. इसके बारे में यहाँ पर आपको ये मैच करना है and that is option D आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। Correct series will be A two, B four, C one और D three. Thirty four, Which one of the following measures is used to determine the greatest stability of the score? So कौन सी होती है? That is option आपका D. 35. Which one of the following are the uh, which one of the following are the major methodological approaches in qualitative research? Qualitative research में जो major methodological approach है वो आपको यहाँ पर बतानी है। यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है post positive approach, critical approach, casual comparative approach और इंटरप्रिएटिव अप्रोच। यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन है that is A two one two and four, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 36 है, which one of the following statement in the context of basic principle of achievement test is not correct. तो कौन सा आपका यहाँ पर करेक्ट नहीं है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर जो है वो राइट ऑप्शन होगा। It should be use to improve the students learning. A option is correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, that is our question number 37। So which one of the following statement regarding Desh tech e portal. Desh tech e portal से आपका कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ये आपका क्या है, करंट अफेयर से क्वेश्चन है, जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट है। It is a portal through which citizens will be skilled so that they can improve their livelihood opportunity. 38, consider the following agriculture produce, cereals, cottons, onions, potatoes, pulses. तो इसमें से किसका एमएसपी होता है वो आपको बताना है। तो एमएसपी होता है आपका सीरियल्स, कॉटन एंड पल्सेस का, तो वन टू फाइव आपका ऑप्शन ए जो है यहाँ पर वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 39। 39 क्या कहता है, in which one of the following national parks of India is there a proposal to reintroduce cheetahs from America, Africa. तो यहाँ पर रीइंट्रोड्यूस चीतास फ्रॉम अफ्रीका, इसके लिए आपका जो है वो है Kuno national park, option C correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 40, which one of the following Indian musical instrument is traditionally made of buffalo horn. आपका है कुर्रम कुजहाल, आपका है नदास्वरम, पुंगी और पेपा। इसका जो राइट ऑप्शन है that is option D, pepa is the correct word. Next question 41, which one of the following countries pledged to invest forty-two dollar billion in India over the next 5 year? Australia, France, Japan और United Kingdom. The right option is Japan.
ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पर। क्वेश्चन नंबर 42 है regarding the PM Kisan scheme. So under this scheme land holding farmer families are given a financial support of 6000 per year, ये करेक्ट है। The tenants of agriculture lands can avail the financial benefit under the scheme by submitting the documents और proof of their tenancy. Second correct है, थर्ड करेक्ट नहीं है, तो आपका यहाँ पर first and second D option is correct. Next question है द टर्म पटन पटोला और माधुरी सनगुड़ी ये किससे रिलेटेड है? So these are the fabrics of the saris available होती हैं ये, तो 43 का आपका fabrics option B is correct. Next question पे चलते हैं। Next question is question number 44। तो कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स, यहाँ पर है छाऊ, दोमई, होर्नबिल और वांचुआ। यहाँ पर है कर्नाटक, ओडिशा, नागालैंड, असम। आपको बताना कौन सा फेस्टिवल क्या पॉपुलर है सेम स्टेट में, करेक्ट है ये या गलत है। तो यहाँ पर आपके थर्ड एंड फोर्थ जो है वो आपका करेक्ट है, तो इसलिए आपका डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स, यहाँ पर एरिया है, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है, ये आपको बताना है कि सही है कि नहीं। यहाँ पर आपका कास पत्थर, रन ऑफ कच्छ और सुंदरबंस, और यहाँ पर आपका प्लेटियो फ्लावर, सोल्ट डेजर्ट और मैनग्रोव फॉरेस्ट। तो 45 में ये आपके जो तीनों के तीनों है वो करेक्ट है, तो राइट ऑप्शन विल बी आपका option D, 1 2 3 is the right. Next question पर चलते हैं, that is question number 46। Consider the following statements regarding the cryptocurrencies in India. Cryptocurrencies से रिगार्डिंग आपको बताना है। Option A is transactions involving cryptocurrencies are not done through commercial banks. B है there are no cryptocurrencies exchanges in India. Third है cryptocurrencies can not be used in money laundering. और फोर्थ है cryptocurrencies can not be regulated by any financial sector regulator. तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है फर्स्ट और फोर्थ यहाँ पर सही है, तो सी स्टेटमेंट आपके यहाँ पर करेक्ट है। 47 है company buys 4 commodities C1, C2 and C3 and C4 to produce a product. The following chart shows the old and new prices of these commodity in per unit. Per unit में कितना प्राइस में इफेक्ट पड़ेगा वो आपको बताना है, तो ध्यान रखना है यहाँ पर पर यूनिट हमें बताना है। तो यहाँ पर ओल्ड रेट्स में बात करें तो सी वन का है 1000 और न्यू रेट्स है 1200, सी टू का ओल्ड है 850 और न्यू का है 900, सी थ्री का 640 और 800 है, सी फोर का ओल्ड 4 और न्यू ट्वेंटी ट्वेल्व है। तो to produce 100 units of the product क्या क्या रिक्वायर होता है, सी वन की 2 यूनिट, सी टू फोर, सी थ्री की 5 और सी फोर की 20। तो अगर कोई भी चेंज नहीं है लेबर चार्जेस में तो क्या चेंज होगा प्रोडक्शन पर कॉस्ट में बताना है, ठीक है। तो हम यहाँ से सीधा डिफरेंस निकाल लेंगे और 100 का निकल आएगा हमारे पास डिफरेंस और उसको हम 100 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास 1 का आ जाएगा। तो right option will be your B option 15.6। 48 है आपका the mother of E is F and the mother of B is A, the spouse of D is A and the spouse of B is F. What is the relation of D with E? क्या रिलेशन है डी का ई के साथ, आपको ये बताना है। ब्लड रिलेशन का रीजनिंग से क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, फादर्स फादर। 49 की अगर हम बात करें न्यूज़पेपर डिस्टर्बिंग एजेंसी Distributing agency supplies latest issue of a daily newspaper is 20 old issue of the same newspaper are return the agency. अगर आप 20 ओल्ड यूनिट देते हो तो न्यूज़पेपर एजेंसी आपको एक न्यू दे देती है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि एक पर्सन है कोई, उसके पास 8000 ओल्ड इशू है, तो उसके कितने टाइम तक जो है फ्रेश मिलती रहेंगी, न्यू पीस मिलते रहेंगे, अगर वो सारी की सारी रिटर्न कर देता है जो उसको रिसीव होंगी वो भी। तो अगर आप यहाँ पे आठ एट थाउजेंड के अकॉर्डिंग निकालोगे तो answer will be four hundred, but जो एट थाउजेंड जो उसको मिली है एट थाउजेंड के बदले उनको भी तो वो वापस कर रहे हैं, तो right option will be option C four twenty one. 50 का है which one of the following diagrams is the best representation of cricket players and business person. तो क्रिकेट जो है प्लेयर्स, क्रिकेटर जो है वो प्लेयर्स हैं, तो ठीक है, तो यहाँ पे वो ऑप्शन होगा। और थर्ड ऑप्शन उसके साथ साथ आपका क्या होगा यहाँ पे, दैट इज आपका कि जो डी ऑप्शन है, डी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट होगा, क्योंकि क्रिकेटर जो प्लेयर्स हैं वो आपके क्या हो सकते हैं, बिजनेस पर्सन भी हो सकते हैं। 51 है consider the following pair of words cotton and hard, rubber and brittle, तो दोनों का अपोजिट वर्ड है, तो यहाँ पर आप देखेंगे option C ocean and tiny, ये आपका करेक्ट ऑप्शन है जो कि आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 52, 52 क्वेश्चन आपका क्या कहता है, evaluation of pupils learning difficulties during instruction is known as, that is diagnostic. Option C आपका जो है वो यहाँ पर करेक्ट होगा। 53, which one of the following statements indicate the formative evaluation, pupil centric performance in of instruction, pupil learning progress during instruction, तो आपका बी ऑप्शन जो है वो आपका यहाँ पर करेक्ट है। 54 की बात करें, which of the following are the components of evaluation, तो यहाँ पे qualitative, quantitative and value judgement, ये ऑप्शन आपके करेक्ट है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट होगा जिसमें 1 2 3 दिया हुआ है। 55 की बात करें तो 55 क्वेश्चन हमारा नीचे है, तो split half method is use for determining which one of the following characteristics of the test, तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है that is option B reliability है। 56 क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following categories in the taxonomy of educational objectives are the parts of affective domain, application, valuing, organisation, adaptation और कॉम्प्रिहेंशन। यहाँ पर जो right option that is valuing and organisation, B option आपका 2 एंड 3 इज करेक्ट है। 57 है वर्बल कॉम्प्रिहेंशन इज, तो वर्बल कॉम्प्रिहेंशन क्या होता है, demonstrating and understanding of the meaning of word, sentences and direction, आपका बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, which one of the following is the main advantage of using a table of specification when preparing an achievement test? It reduces the amount of time required, it makes construction of test item easier, it decreases the objectivity of test. Right option, it, it improves the sampling of the content. Option D is correct here. Next question 59, which one of the following categories in the taxonomy of educational objectives indicate the highest level of learning? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है analysis, application, synthesis and comprehension. So right option will be C option, synthesis.
Next question 60, which one of the following measurement scales has an absolute zero point? तो इंटरवल और रेशो में लगभग सेम होता है, बट रेशो में यही फर्क होता है कि इसमें एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट होता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम, question number 61, at which stage of school education does the national education policy 2020 recommend every student to take a fun course और 10 डेज बैगलेस पीरियड? तो ये आपका होगा मिडल स्टेज में, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 62, which one of the following agency is to be set up to catalyze and expand research and innovation across the country as per NEP 2020? तो यहाँ पर यह है HEI, Higher Education Commission of India, option C आपका यहाँ पर करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63, which one of the following statements correctly describe the purpose of PARAKH as envisaged in the National Education Policy 2020? तो ये है it is proposed to set up as a national assessment center for standard setting and guidelines for assessment and evaluation of student. तो अगर आप में से जो लोग नए हैं उन सबको बता दूं कि ये सारे के सारे क्वेश्चंस इस टाइप के और हम अपने लाइव बैचेस में भी आपको करवाते हैं। लाइव बैचेस में कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया जाता है, उसमें हम कंप्लीट सिलेबस डिस्कस करते हैं, लाइव आपको कंप्लीट पढ़ाते हैं। साथ ही हम वहाँ पर टेस्ट सीरीज भी जो है वो भी, अ, सोल्व करते हैं, अलग-अलग टेस्ट टॉपिक वाइज सोल्व करते हैं। 1 ईयर की वैलिडिटी होती है और उसमें आपको जो भी पढ़ाया जाता है वो सारा आपको पीडीएफ की फॉर्मेट में आपकी ऐप पर मिलता है। और ये सीरीज हमने क्विक रिवीजन अपने यूट्यूब चैनल पर भी की थी 6 डेज के लिए, जो कि आप अभी भी देख सकते हैं क्विक रिवीजन सीरीज। तो वहाँ पर भी हमने असेसमेंट, इवोल्यूशन, एनईपी, आरटीई से काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर हमने डिस्कस किए थे, तो वहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं इस तरीके के आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, How many targets are adopted in Sustainable Development Goal SDG 4 है जो that are centered on inclusive and equitable quality education and lifelong learning? तो इसमें आपका होता है 10 targets in 5 group, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 65, SDG 4 सही है कि aims to ensure inclusive and equitable education in India to all by, ये टारगेट है आपका 2030 is the right option. Next question 66, which one of the following agency in the is the national coordinator for managing the course content being offered through SWAYAM portal? तो स्वयं पोर्टल पे ये सारी की सारी जो आपकी नेशनल कोऑर्डिनेटर एजेंसी ही है, लेकिन इंजीनियरिंग सेक्टर पूछा गया है तो करेक्ट वर्ड भी, करेक्ट आंसर will be national programme on technology enhance learning, NPTEL is the right option. Question number 67, the National Education Policy recommends public investment of 6% of GDP in education sector of the country. This allocation of fund is proposed to come from, ये कहाँ से आएगा? तो ये हमारा दोनों से ही आएगा, स्टेट गवर्नमेंट से भी और सेंट्रल गवर्नमेंट से भी टुगेदर, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट रहेगा। 68, which one of the following is not a guiding principle for the implementation of recommendation of the National Education Policy 2020? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है that is evolving a centralized implementation structure at the national level. Question number 69, the National Education Policy 2020 recommends training of current Anganwadis workers and teachers by the cluster resource centers of the school education department. Which one of the following agencies is supposed to develop the curricular or pedagogical framework for this purpose? So it will be developing by NCERT, National Council of Educational Research and Training. Question number 70, according to the NEP, the planning and implementation of early childhood care and education curriculum will be carried out jointly by, तो ये कौन कैरी करेगा? Ministry of Education, Ministry of WCD यानी कि Women and Child Development, Ministry of Health and Family Welfare और Ministry of Tribal Affairs. Option A is correct here. Next question है, in the five plus three plus three plus four pedagogical and curriculum structure of the school education provided for in the National Education Policy, the first 5 years consist of option A, the preparatory stage corresponding to age range of 5 to 10 years. Option B, foundation age. तो ये आपका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, फाउंडेशन स्टेज को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, जिसमें से 3 इयर्स हैं आपके आंगनबाड़ी एंड प्री स्कूल्स में और 2 इयर्स हैं आपके प्राइमरी स्कूल्स में ग्रेड 1 एंड 2 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 72। 72 है हमारा the coverage of the State School Standards Authority SSSA to be set up by the state or UT as recommended by NEP for the purpose of establishing a minimal set of standards will include. इसमें क्या होगा? Option A is correct. All stages of the education including preschools education for all schools, चाहे प्राइवेट हो, पब्लिक हो और philanthropic. Next question. Question number 73, the School Safety Policy 2016 consider which of the following as the sources of possible hazards in a school? Faculty, uh, जो आपकी है faulty construction and poorly maintained infrastructure, loosely placed heavy objects such as almirahs, uneven flooring और inadequate sanitation facility. तो यहाँ पर आपके ऑप्शन 1 2 3 4 तो सभी के सभी करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर 74 की अगर हम बात करें, who among the following जो है designates a school safety focal point teacher to operationally anchor safety related actions at the school as a part of his routine commitments in the school. तो right option will be B, principal and headmasters. 75 है, as per the National Disaster Management Guidelines School Safety Policy 2016, which one of the following is not a responsibility of school admin? तो स्कूल एडमिन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है? Develop policies and regulation ensuring all schools are disaster resilient, ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका है 76। 76 की बात करें तो which one of the following is not a penalty under the CCS CCA rules? तो पेनल्टी हमारी सेंस्योर भी है, डिसमिस भी है, रिमूवल भी है, आपका suspension is not a penalty. Option D is correct. In the context of order regarding the use of Hindi as an official language, the percentage of the amount to be spent for the purpose of books in Hindi out of the total budgetary grant allocation for the purpose of books for libraries आपको 50% करना होता है। Option C correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement in the context of government e market place GEM. तो यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है जो है कि credential of the supplier shall be certified by GEM SPV, और आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट है the reasonability of rate shall be certified by the procuring authority. तो फर्स्ट एंड थ्री आपका ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 79 क्या कहता है, which one of the following statement is correct in context of limited tender inquiry LTE। तो LTE may as a general rule be adopted when estimated value of the goods to be procured is up to 25 lakh. ठीक है, the number of supplier firm should be more than 3 और bids through LTE are invited through firms which are borne on the register. तो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड आपका जो है वो यहाँ पर करेक्ट है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 80, the general financial rule 2017 permits purchase of goods up to the value of 25,000 without the, um, on an each occasion without inviting quotation और bids on the basis of a certificate to be provided. तो आपको बताना है कि ये जो सर्टिफिकेट इसमें क्या-क्या चीजें होती है, तो इसमें क्वालिटी भी होती है, रिलायबिलिटी भी और रीजनेबिलिटी ऑफ द प्राइस भी। A option is correct. Next question है कि, uh, 81 जो आपकी सर्विस बुक है उसकी एंट्री, जो रिटेंशन पीरियड है सर्विस बुक का of official, uh, entitled to retirement terminal benefits and in whose case the final pension gratuity payment order has been issued, तो कब तक रखी जाती है? तो आपकी जो सर्विस बुक्स है वो 10 इयर्स तक रखी जाती है। 82, in terms of provisions stipulated in the general financial rule, performance security shall remain valid beyond the date of completion of all contractual obligations of the supplier, including warranty obligations for a period of that is 60 year पर रहती है आपकी performance security 60 days, B option. In terms of provision contained in the general financial rule, price variation clause कब होता है? तो प्राइस वेरिएशन क्लोज जो है वो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट में होता है। लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है? जो 18 मंथ से ज्यादा होगा, 18 मंथ्स, बी ऑप्शन करेक्ट है। In terms of the provision contained in the GFR, which one of the following items of expenditure is not defined as a capital expenditure? तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में आपका कौन सा नहीं है? Option C, expenditure incurred on maintenance, repairs and upkeep of the assets. Question number 85. 85 है, consider the following statements regarding the requirement of furnishing earnest money deposit. Earnest money is nothing as that bid security only. In e-bids on GEM portal having estimated value of the more than 5 lakhs, तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर है केंद्रीय भंडार will be exempted, बिल्कुल सही है। Service provider having a turnover of 2200 crore, तो टर्नओवर से कोई लेना देना नहीं है, टर्नओवर के बेसिस पर एग्जेम्पशन नहीं है। EMD shall be valid of 90 days beyond the bid validity, ये नहीं है आपका स्टेट पीएसयू और आपका जो केंद्रीय भंडार है ये एग्जाम्प्ट होंगे, आपका 1 एंड 4 सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। 86, in the context of procurement of goods through GEM portal platform, the term goods shall mean produ-, products like. तो यहाँ पर जो गुड्स है इसका मतलब आपको बताना है, तो ये सारी की सारी चीजें आपके गुड में होती हैं, आपकी सॉफ्टवेयर भी होती है, आपकी टेक्नोलॉजी भी होती है, आपकी जो बुक्स होती हैं या पब्लिशिंग जो कुछ भी इस टाइप का है होता है लाइब्रेरी के लिए, वो आपका गुड्स नहीं होता, बाकी अदरवाइज आपकी सारी ये चीजें गुड्स में शामिल है।
क्वेश्चन नंबर 87 पे चलते हैं। 87 is in respect of which of the following activities is previous sanction of the government not required by a government service. तो कौन सी ऐसी सर्विस है जिसके लिए प्रीवियस सैंक्शन जो है वो रिक्वायरमेंट नहीं होगी, उसकी जरूरत नहीं होगी, वो आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर अंडरटेकिंग ऑनरेरी वर्क वो आप ले सकते हैं, participating in social activities as amateur शौकिया तौर पर आप ले सकते हैं, making a privately own media ये आपको चाहिए, फोर्थ भी आप कर सकते हैं ओकेजनल वर्क। तो वन टू फोर आपका ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज 88। क्वेश्चन नंबर 88 क्या कहता है कि in which of the following cases does a government servant not retain lien on a post. तब नहीं होगा वो लीन पर, जब वो परमानेंटली कहीं पर एब्जॉर्ब हो जाएगा तब नहीं होगा। बाकी तीनों केसेस में चाहे एक्सटर्नल लीव पर हो, सस्पेंशन पे हो, फॉरेन सर्विस पे हो, होगा। तो आपका ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 87, 89 पर, 89 क्या है आपका कि as per the procurement protection of children from sexual offences act 2012, child means any person below the age of that is 18 year से बिलो, पोस्को एक्ट में भी आपका यही है। 19 which of the following statement regarding the constitution of internal complaint committee ICC जो आप बनाते हैं sexual harassment of women at work place PPR यानी कि prevention prohibition and redressal act 2013 के तहत, तो उसकी क्या क्या कंडीशंस है जब आप आईसीसी बनाते हो उसमें क्या होता है, आपकी हाफ से ज्यादा वुमेन होनी चाहिए और सीनियर लेवल पे होनी चाहिए और कोई ना कोई एनजीओ वाला भी होना चाहिए। तो आपके जो ये स्टेटमेंट है 1 2 3 4 इसमें से आपका 1 2 3 जो है वो आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 91, which one of the following should not be there in unstructured in depth interview. Unstructured में आपकी एजेंडा फोकस है वो नहीं होगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is not a method of establishing probability, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, empirical approach. 93, the comparison of a pupil's performance on a test with that of another pupils in some appropriate reference group is called, that is called norm referent testing. 94, consider the following statement regarding the psychological test. Psychological test से रिगार्डिंग आपको कंसिडर करनी है, तब आपको बताना है। तो यहाँ पर आपकी 1 2 3 स्टेटमेंट है, यहाँ पर जो आपका करेक्ट ऑप्शन है that is 1 and 3 only, option C is correct. 95 है group test are use primarily in educational system, government services, industry and military services और क्लिनिक्स। यहाँ पर आपका 2 एंड जो थर्ड है वो आपका यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन बी इज करेक्ट है फॉर 95। 96 की तरफ चलते हैं। 96 क्वेश्चन क्या कहता है, which one of the following education institute of ancient times is not a part of independent India. तो तक्षशिला भारत में नहीं है, तक्षशिला पाकिस्तान में है, तो आपका ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट है।
Question number 97, task of preparation of the NCF was accomplished by, किसने अकम्प्लिश किया था? That was accomplished by National Steering Committee and 21 National Focus Groups द्वारा। 98 है, as per the Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, an all weather school building should consist of separate toilets for boys and girls and easy access without barrier, a common room for teachers and school management committee members, a kitchen where midday meals in the school. तो 1 टू 4 जो आपका ये करेक्ट है आपका यहाँ पर 98 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, according to the Right of Children of to Free Education Compulsory Education 2009, the vacancies of the teacher in a state owned school shall not exceed, कितना एक्सीड नहीं होना चाहिए? 2% of the total section strength, 5% of the total, तो the correct answer is 10% of the total section strength, that is option C. Next question है question number 100, under the Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, which one of the following may not be a part of consideration while laying down the curriculum and evaluation procedure of the elementary education? यहाँ पर आपका जो करेक्ट ऑप्शन है that is universal school system, option D is correct. Moving to next question 101. 101 है, as per the Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, if a child happens to fail in the regular examination at the end of the 8th class, he or she can given an additional opportunity. तो उसको जो टाइम मिलता है री एग्जामिनेशन का वो मिलता है 2 months from the date of declaration of result. Option B is correct. Next question है, which one of the following age group children is entitled to free and compulsory education as per the right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, that is 6 to 14 years. Option C आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट है 103, as per the Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, which one of the following is not the function of the school management committee? तो preparing the norms and standard of the school ये नहीं है। Question number 104, as per the Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, what is the minimum number of working hours per week for the teacher? So minimum number of working hours is 45 hours including the preparation time. 105, as per the Right of Children to Free and Compulsory Education Rules 2010, State Advisory Council is chaired ex officio of ex officio of the minister in charge of school education in the appropriate government. Option C is correct here. Next question is question number 106. According to the School Disaster Management Plan template of National School Safety Program NSSP, how many students are specified to be a part of the recommended structure of School Disaster Management Committee? Answer will be option 4. Option जो C option 4 जो है C option है जिसका आंसर 4 है।
Now, question number 107, while inquiring into any matter relating to the complaints under section 14(1 of the Commission for Protection of Child Right Act 2009 2005, the National Commission for Protection of Child Rights NCPCR shall have, क्या होनी चाहिए उसके पास सभी की सभी पावर्स होनी चाहिए सिविल कोर्ट की, तो आपका ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। Question number 108, which one of the following sections of the Commission for Protection of Child Rights Act 2005 allows the state government to constitute an authority where the state commission for protection of child rights have been not constituted? तो यहाँ पर आपका option A, section 14A is the correct answer. Question number 109, आपको मैच करना है, लिस्ट जो दी गई है आपको वो मैच करनी है और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बताना है। तो 109 में आपका जो करेक्ट मैच है that is 4231, option A is correct. Next question है आपका 110, which one of the following is correct with regard to the recommendation of National Education Policy to establish school complexes within a radius of 5 to 10 kilometer for effective school governance? Option B, a school complex consists of one secondary school together with all other school offering lower grades in all the neighborhoods including Anganwadis. Next question is 111, वो 111, the Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009 does not stipulate which one of the following with regard to the constitution of school management committee. So at least two-thirds of the member of SMC should be teachers. Question number 112, as per the Right of Children to Free and Compulsory Education Rules 2010, the block level grievance redressal committee set up as a part of redressal mechanism for teachers shall redress the grievance of the teacher within 15 days. Option A is correct here. 113, file number in a conventional file system numbering system contains which of the following information? 2 3 4 यहाँ पर करता है, 1 नहीं करता है, तो 2 3 4 option C is correct. 114 is the form of communication used for issuing instruction, intimations in routine internal administrative matters such as grant of regular leave, internal posting, tra-, transfers. So ये option A, office order is the right option. Which of the following issue cannot be taken up for the redressal of grievances through web-based central public grievance redressal and monitoring system? तो ये सारी की सारी नहीं ली जा सकती, यहाँ पर आपकी सर्विस डिलीवरी टाइप्स ली जा सकती हैं इंक्वायरी। Option D is correct. 116 कहता है government servant has 250 days EL and 100 days of HPL at the credit on the day of his retirement from the service. He shall be eligible for encashment of leave equivalent to, तो इसको कितनी मिलेंगी? 250 EL and 50 HPL. Question number 117 is, consider the following statement regarding grant of leave by the competent authority under the CCS leave 1972. तो competent authority revoke कर सकती है, आपकी accept कर सकती है, reject कर सकती है, लेकिन alter नहीं कर सकती। Alter तभी कर सकती है जबकि आपके गवर्नमेंट सर्वेंट ने खुद रिटर्न रिक्वेस्ट दी हो। तो आपका option 1 and option 4 is correct, तो option D is correct. Next question, consider the following statement regarding the casual leave. Casual leave के रिगार्डिंग आपको बताना है, तो कैजुअल लीव के रिगार्डिंग 1 और 2 आपका करेक्ट है, क्योंकि casual leave special casual leave के अलावा किसी और के साथ आपकी कंबाइन नहीं हो सकती।
Next question is 119 119 क्या कहता है? Where request for providing information under the RTI act अगर कोई भी इंफॉर्मेशन आप लेते हो और उस टाइम पर आपको मना कर दिया जाए तो जो सीपीआईओ है बाय दी सीपीआई द्वारा जो मना की गई है तो जो पर्सन ने रिक्वेस्ट की उसको क्या क्या इंफॉर्मेशन दी जाएँगी? उसको सारी इंफॉर्मेशन दी जाती है, क्यों मना किया गया है किसको अपीलेट अथॉरिटी को वो कॉन्टेक्ट कर सकता है सारी की सारी तो one two three is the right option next question है आपका in which of the following cases there is no obligation for an organisation to provide information to a citizen under the right of information act 2005 तो इसमें आपका सेकंड स्टेटमेंट है, वो जस्ट आपका करेक्ट है। तो इसके साथ मैंने आपको फटाफट से क्विक वे में यहाँ पर कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। जब आप आंसर चेक करेंगे तो please check according to yours जो आपका, जो भी आपका सेट है, उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो चेक करें, क्योंकि जो यहाँ पर हम सेट की बात कर रहे हैं, वो सेट हमारे पास जो है दैट इज़ ऑप्शन आपका सेट डी है। सेट डी के अकॉर्डिंग मैंने आपका कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाया है तो उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए आपका सेट डी है कौन सा है। और जब आप चेक कर रहे हैं तो आंसर क्या भी आप सीरीज देख लीजिए, ऐसा ना हो कि आंसर आगे पीछे हो। मैंने जैसे वन का बी बोला, आप उसके अकॉर्डिंग चेक करें अपने सेट में तो वो सेट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप आंसर भी देख लीजिए कि आंसर तो आपका इधर उधर नहीं है A B C D same way में दिए गए हैं या अलग वे में दिए गए। तो ये मेरा अकॉर्डिंग पूरा पेपर का सॉल्यूशन था जो हमने यहाँ पर कंप्लीट दिया है, ठीक है। तो एक बार फिर से बता दूं, Study Portal आपके लिए सभी टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी करवाता है, चाहे आपका DSSB, KVS, NVS, UGC NET और प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल में, चाहे आपका केवीएस प्रिंसिपल है, एनवीएस प्रिंसिपल है, ईएमआरएस प्रिंसिपल है, सभी एग्जाम्स की हम तैयारी करवाते हैं, even for your state level, क्योंकि स्टेट लेवल में और सेंट्रल रूल्स में ज़्यादा फर्क नहीं होता है, आपका लगभग सेम होता है, कुछ चेंज होती है जो आपको अपने स्टेट लेवल के अकॉर्डिंग देखनी होती है। तो यहाँ पर हम आपको पूरी प्रोवाइड करवाते हैं सर्विसेज, आपको लाइव बैचेस भी अवेलेबल हैं, रिकॉर्डेड बैचेस भी अवेलेबल हैं, टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल होती हैं और पूरे भारत में कोरियर के द्वारा हम नोट्स भी ऑर्डर करते हैं, तो आप हमसे ऑर्डर कर सकते हैं। हमारे हेल्पलाइन नंबर जो कि है eight double four seven four one zero one zero eight, इसी नंबर पर आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है। जल्दी हम आप लोग के लिए इसका एनालिसिस भी करेंगे कि किस किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आए थे और किस टाइप का पेपर था, कितना कट ऑफ जा सकता है, ये एनालिसिस आपको जल्द ही मिल जाएगा। तो अगर आपका यूपीएससी वाइस प्रिंसिपल है, आप में से कोई ऐसा है जो कि इस इस वीडियो को इसलिए देख रहा है कि यूपीएससी वाइस प्रिंसिपल की तैयारी कर रहा है, तो उनके लिए भी बहुत ईजी हो जाएगा ये एनालिसिस देखना, तो वो भी ज़रूर देखिएगा। और उसके अकॉर्डिंग ही जो भी आपका KVS specific, NVS specific, specific सभी एग्जाम्स की हम आपकी तैयारी करवाते हैं, कंप्लीट सिलेबस कवर करते हैं अपने लाइव बैचेस में, टेस्ट सीरीज हम पे हम जोड़ देते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर सकें। वन ईयर की वैलिडिटी होती है और साथ में जो भी आपको क्लास में पढ़ाया जाता है वो सारी की सारी आपको पीडीएफ भी मिलती है। तो अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है regarding courses, regarding batches, regarding notes, you can directly connect on eight double four seven four one zero one zero eight पर। साथ ही हम आपको कैरियर काउंसलिंग सेशन भी प्रोवाइड करते हैं, तो अगर आप अपने कैरियर काउंसलिंग सेशन अरेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप हमें डायरेक्टली इसी नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।
अगर आप इस पेपर का सॉल्यूशन डिटेल्ड वे में चाहते हैं तो वो हमने कल के लाइव बैच में किया था, तो वहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, वहाँ पर आपको डिटेल्ड वे में पूरा का पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने आपको एक जस्ट क्विक बताया है ताकि आप अपने आंसर के अकॉर्डिंग आप देख सकें कि कितने आपके आंसर्स आ रहे हैं। Good evening doctor Sindhu. तो अगर अब आपके पास कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है रिगार्डिंग कोई भी प्रिंसिपल का एग्जाम या किसी अदर एग्जाम या कोई भी इसके रिगार्डिंग भी, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। We will try to solve. Any question, any doubt, any query. और जो आप अगर इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ में हमने ऐप पर अपलोड कर दी है। आपका जो फ्री मटेरियल का सेक्शन होगा वहाँ पे यूपीएससी या फिर प्रिंसिपल के नाम से एक फोल्डर बन गया है, उसके अंदर आपको सारे के सारे प्रीवियस एग्जाम्स के जो भी पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। इवन आपको यूपीएससी 2012 वाला पेपर भी we will upload, वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप प्रिंसिपल की तैयारी कर रहे हैं तो ये दोनों पेपर आप देख सकते हैं। और जल्द ही केवीएस और एनवीएस के प्रीवियस ईयर के पेपर भी हम लाइव इसी तरीके से वो भी डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए के साथ, नए और नॉलेजों के साथ। तो थैंक यू सो मच। और Study Portal चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं, गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर दोनों पर अवेलेबल है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much, bye bye, take.